हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। तो आज हम इस वीडियो में आपको दसवीं बोर्ड परीक्षा दो हज़ार तेईस के लिए मैथ के काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता रहा हूं, जो आपके बोर्ड परीक्षा दो हज़ार तेईस में पंचानवे परसेंट आने की गारंटी है, क्योंकि ये सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अनुभवी शिक्षकों के द्वारा गेस किया गया है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को एकदम याद कर लेना, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम के भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग पहला प्रश्न देखिए, आपका पहला प्रश्न है दोस्तों कि किसी निश्चित घटना की प्रायिकता होती है, किसी निश्चित घटना की प्रायिकता होती है। नीचे लिखा गया है संभव। निश्चित को आप संभव भी बोल सकते हैं, अगर निश्चित की जगह पर संभव होते तब भी आप वही समझिएगा, ठीक है। तो किसी निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है? वन होती है, जो ऑप्शन नंबर बी वाला आपका सही उत्तर होगा, एक। निश्चित घटना की प्रायिकता एक होती है। दूसरा नंबर क्वेश्चन है किसी असंभव घटना की प्रायिकता होती है, तो असंभव को अनिश्चित भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं ना है। तो किसी असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है? तो जीरो होती है। संभव घटना की प्रायिकता वन होती है, असंभव घटना की प्रायिकता जीरो होती है, याद रखना, ठीक है दोस्तों। अभी तक आप लोग आप लोग हमारे ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐप का लिंक दे रखा है, आप उस ऐप की मदद से डेली सुबह शाम लाइव टेस्ट दे सकते हैं। और किसी भी सब्जेक्ट का अगर आपको पी डी एफ वगैरह चाहिए तो वहीं पर आपको पी डी एफ भी मिल जाएगा और वहां से आप भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन याद भी कर सकते हैं। मात्र वही एक ऐप है जिस ऐप के थ्रू आप चार सौ प्लस चार सौ पचास प्लस नंबर ला सकते हैं, ठीक है। तो वो ऐप का आप लोग सहारा लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका तीसरा नंबर प्रश्न है। तीसरा नंबर प्रश्न है कि one two three four five six seven eight nine ten dash dash infinite का अंक गणितीय माध्य क्या होगा? अंक गणितीय माध्य, अंक गणितीय माध्य का समझते हो ना मान क्या होगा? एन प्लस टोटल अंक को टोटल अंक में एक जोड़ेंगे बाई टू, यानी कि आंसर होगा एक नंबर वाला ए नंबर होगा n plus one by two, n plus one by two, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, यदि किसी गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई वर्ग सेमी है तो उसका व्यास उसका व्यास क्या होगा? कह रहा है कि यदि किसी गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? Four pi r square equal to दिया है फोर पाई, तो फोर पाई से फोर पाई कटेगा, ठीक है। तो आर स्क्वायर बराबर क्या बचेगा? एक बचेगा, तो आर बराबर भी एक बचेगा, तो आर का मान हो गया एक सेंटीमीटर, लेकिन व्यास का रहा है तो व्यास डी बराबर टू are होता है, तो दो में और आर को एक से गुणा करिएगा तो दो सेमी, दो सेमी आंसर सी मिलेगा, दो सेकेंड नहीं बल्कि दो सेमी सी नंबर वाला सही उत्तर मिलेगा, ठीक है।
अगला आपका प्रश्न आता है पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है, यदि किसी वृत्त की परिधि फोर पाई से बढ़कर आठ पाई हो जाए तो उसका क्षेत्रफल हो जाएगा। देखिए जब वृत्त की परिधि फोर पाई रहेगी तो उसका क्षेत्रफल दुगुना होगा, लेकिन वही अगर उसको बढ़ाकर आठ पाई कर दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल जो हैगा वो चार गुना हो जाएगा, क्षेत्रफल चार गुना हो जाएगा, ठीक है। देखिए आपका अगला प्रश्न आता है छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है, एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखा हो सकती है। देखिए एक वृत्त है उस पर कितनी स्पर्श रेखाएं हम लोग खींच सकते हैं, तो कोई साधारण वृत्त ले लेते हैं, इस पर हम लोग अनंत चारों बगल से अनंत स्पर्श रेखाएं खींच सकते हैं, इसकी कोई गिनती नहीं है, अनंत। तो हम लोग आंसर ठीक लगाएंगे अनंत। देखिए अनंत तो लिखा नहीं है, लेकिन अनंत का जो साइन होता है वो यहाँ पर सूचित कर दिया, अनंत का साइन यही होता है, ठीक है। ऐसा हम लोग सूचित करते हैं अनंत को, ठीक है। याद रखना अनंत इनफाइनाइट यानी कि मतलब कि अपरिमित रूप से अनेक, ठीक है। तो याद रखना सी नंबर वाला। अगला क्वेश्चन है सात नंबर। पहले क्वेश्चन को जो मैं पढ़ता हूँ ना उसको आप लोग गौर से अगर ध्यान से सुनिएगा ना तो आपको कोई भी प्रश्न ऐसा नहीं होगा जो याद नहीं होगा, हर प्रश्न याद हो जाएगा, क्योंकि मेरा बताया हुआ एक भी क्वेश्चन बाम ही नहीं जाता है, सबका सब याद हो जाता है, ठीक है। सात नंबर प्रश्न है, किसी वृत्त के बाह्य बिंदु से कितनी स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। अब कहा रहा है कि कोई वृत्त है और उस वृत्त के कोई बाह्य बिंदु हम लेंगे तो वहाँ से हम कितनी स्पर्श रेखा खींच सकते हैं। तो मान लेते हैं कह रहा है कि किसी वृत्त के, तो कोई वृत्त ले लेते हैं और किसी वृत्त के बाह्य बिंदु यहाँ ले लेते हैं, यहाँ कोई बिंदु और इस बिंदु से हमको वृत्त पर स्पर्श रेखा खींचना है, तो आप कितना खींच सकते हैं, कितना संभव हो सकता है, तो मात्र दो ही संभव हो सकता है। और जो ये दोनों संभव रेखा स्पर्श रेखा होगा ये दोनों आपस में बराबर होगा, ये भी बराबर होगा, ये भी बराबर होगा, और मात्र दो ही होगा। तो याद रखना ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और समान दोनों स्पर्श रेखा आपस में बराबर होती है, ये भी ऑब्जेक्टिव में पूछता है, आप लोग इसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका आठ number, sine square theta plus cos square theta का मान होगा। तो देखिए एक्चुअली में ये डायरेक्ट फार्मूला से है और इसका मान होगा एक, इसका मान मिलेगा one. Sine square theta plus cos square theta is equal to one होगा। सब लोग याद रखिएगा is equal to क्या होगा मेरे प्यारे student, is equal to one होगा। अगला प्रश्न आपका आता है नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है, साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर है, तो साइन नब्बे माइनस थीटा कॉस थीटा का बराबर होता है, कॉस थीटा, कॉस बीटा नहीं बल्कि कॉस थीटा। आंसर होगा आपका बी नंबर कॉस थीटा। सब लोग याद रखिएगा ना, साइन नब्बे माइनस थीटा डायरेक्ट फार्मूला से है। तो फार्मूला अगर आप लोग याद करना चाहते हो या फिर फार्मूला का पी डी एफ लेना चाहते हो तो हमारे WhatsApp Group को ज्वाइन कर लो। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी आपको WhatsApp Group का भी लिंक मिल जाएगा, ऐप का भी लिंक मिल जाएगा, वेबसाइट का भी मिल जाएगा, ट्विटर, इंस्टाग्राम, ब्लॉग वाला चैनल, सब कुछ का आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। मैं आपको ना इस बार चार सौ पचास का टारगेट रखा हूँ, क्योंकि अगर आप लोग पढ़ाई करते हो तो आपका भी सपना होगा कि मैं भी चार सौ पचास प्लस नंबर लाऊं, ठीक है। तो मैं आप लोगों का सपना के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता, मैं आपके सपने को मतलब कि साकार बनाने के लिए दिन रात एक कर दूंगा, चाहे वो दिन हो या फिर रात हो, मैं एक दोनों को एक कर दूंगा, ठीक है। बस आप लोग अच्छे से पढ़ाई करो और चार सौ पचास का टारगेट रखो, ठीक है। चार सौ पचास का टारगेट रखेंगे तो आपका टारगेट जरूर पूरा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका आ गया दस नंबर, टेन अठारह डिग्री बटे कॉट बहत्तर डिग्री। एक्चुअली में दोस्तों ये जो क्वेश्चन ना एकदम हूबहू एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है, N C E R T का एकदम क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन को याद रखिएगा, आंसर मिलेगा वन। देखिए जब भी अगर टेन कॉट के रूप में सिंगल दे बाटा में तो उसका मान हमेशा एक मिलेगा, चाहे वो साइन कॉसेक के रूप में रहे या फिर सेक सेक या फिर कॉस के रूप में रहे, उसका मान हमेशा एक ही मिलेगा अगर बाटा में रहेगा तो, याद रखना, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न आ गया, ये काफ़ी झलकौआ प्रश्न है, ये प्रश्न है आपके बोर्ड एग्जाम में हजारों बार पूछने वाला। Nine sec square theta minus nine tan square theta का मान बताएं। तो अगर आप नाइन कॉमन लेंगे तो बीच में बच जाएगा sec square theta minus tan square theta. और आप लोग ना फार्मूला में याद किए होंगे कि इसका मान होता है वन, तो नाइन गुणे वन इक्वल टू नौ हो जाएगा। तो नौ तो हमको लगता है आंसर डी नंबर में दिया है, तो डी नंबर पर टिक लगाएंगे नौ, आंसर मिलेगा हमारा नौ। चलिए अगला प्रश्न आ गया आपका बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है टेन साठ डिग्री का मान क्या होगा। टेन साठ डिग्री का मान क्या होगा? तो मेरे प्यारे स्टूडेंट टेन साठ डिग्री का मान रूट थ्री होता है, केवल और केवल रूट थ्री होता है। अगर टेन तीस का बार बात करें तो टेन तीस का मान होता है वन बाई रूट थ्री, ठीक है, याद रखना। टेन साठ का मान ये होता है और इसका हो जाएगा ये टेन तीस का होता है, ये टेन तीस डिग्री का होगा, ठीक है, याद रखना। सब लोग याद रखिएगा ना, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कंफ्यूजन मत हो जाइएगा। टेन तीस का ये होता है, टेन साठ का ये होता है, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया डायरेक्ट फार्मूला से, one plus cot cot square बराबर है, तो one plus cot square cosec square theta का बराबर होता है, क्योंकि एक्चुअली में हम लोग एक फार्मूला याद किए होंगे, cosec square theta minus cot square theta is equal to one होता है। तो यहीं से हम निकाले हैं one plus cot square theta, तो हमारा मिला है इक्वल टू में कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो कितना आसान हो जा रहा है, देखिए मैथ कोई भारी चीज़ नहीं है, बल्कि इसे आसान करने के लिए थोड़ा दिमाग की ज़रूरत पड़ेगी और वो दिमाग मैं आपको दे ही दूंगा। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, उस ऐप के थ्रू आप अच्छे से पढ़ाई भी कर सकते हैं। और साथ में हमारे साथ डेली शाम साढ़े सात बजे लाइव क्लास करिएगा, मैं डेली शाम साढ़े सात बजे लाइव क्लास चलाता हूँ, ठीक है। अगला आपका प्रश्न है चौदह नंबर, बिंदु बिंदु दो कॉमा माइनस तीन किस पाद में स्थित है। बिंदु दो कॉमा माइनस तीन किस पाद में स्थित है। याद रखना मैं आपको कोऑर्डिनेट यानी कि चतुर्थांश यानी कि पाद पहचानने का ट्रिक आपको ऑलरेडी कई सारे वीडियो में बता भी चुके हैं कि जब भी ऐसा कोऑर्डिनेट रहेगा तो ये पहला घर इसको समझिएगा, इसको दूसरा घर, इसको तीसरा घर और इसको चौथा घर समझिएगा। तो पहला वाला कहता है कि मैं दोनों मैं दोनों को पॉजिटिव करूँगा, दूसरा वाला कहता है एक को माइनस लूँगा फिर एक को प्लस लूँगा, यानी कि पहला माइनस फिर प्लस।
और तीसरा कह रहा है कि चलो मैं दोनों माइनस ले लेता हूँ, और चौथा कह रहा है कि पहले प्लस लूँगा उसके बाद से मैं माइनस लूँगा। तो याद रखना पहला मैं प्लस प्लस, दूसरा का मैं माइनस प्लस, तीसरा का मैं माइनस माइनस, चौथा में प्लस माइनस। तो दो कमा तीन, तो दो में प्लस छुपा है और तीन में माइनस तो ऑलरेडी दिखाई दे रहा है, तो प्लस और माइनस यहाँ पर चौथा घर में आया कि नहीं, तो चौथा यानी कि चतुर्थ पाद में होगा। देखिए कितना आसान हो गया है, ये कमज़ोर छात्रों के लिए है, कमज़ोर छात्रों के लिए है। अगर बारीकी से कमज़ोर छात्र समझेंगे ना तो एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे, ठीक है। अगला आपका प्रश्न आता है पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है, मूल बिंदु का निर्देशांक होता है। मूल बिंदु का निर्देशांक होता है, एक्चुअली में दोस्तों मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो कमा जीरो होता है। ये जो मूल बिंदु होता है ना, अक्ष होता है, ये वाई अक्ष, ये एक्स अक्ष, तो यहाँ का जो मूल बिंदु होता है इसी का होता है जीरो कमा जीरो निर्देशांक। याद रखना क्योंकि ये बीच में है तो उसका कोऑर्डिनेट उसका कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो का निर्देशांक जीरो होगा, ठीक है। और अगला यहाँ पर सोलह नंबर प्रश्न आ गया, बिंदु तीन कमा माइनस दो में कोटि का मान क्या होगा। अगर मान लेते हैं कि कोई आपके पास बिंदु है, जैसे कि P एक बिंदु है, जैसे कि x कमा वाई एक बिंदु है, और मैं बोलूँ आपको इसमें भुज क्या है और कोटि क्या है, तो सबसे पहले आप जो x दिखाई देगा इसको आप भुज के रूप में पढ़िएगा, ठीक है, और जो ये y रहेगा इसको आप कोटि के रूप में पढ़िएगा, कोटि के रूप में आप लोग पढ़िएगा, भुज और कोटि, याद रखना भुज और कोटि। तो दूसरा वाला कोटि, पहला वाला भुज, तो इसमें कोटि कौन होगा, माइनस दो, दूसरा वाला, तो माइनस दो आपको सी नंबर में मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, माइनस दो सी नंबर में, ठीक है। और यहाँ पर सत्रह नंबर प्रश्न है, किसी एपी का प्रथम पद ए तथा सार्वंतर डी है तो एनवा पद क्या होगा। देखिए एनवा पद का एक सूत्र होता है जो मैंने आप लोगों को बताया है, लेकिन फिर भी बता देता हूँ, ए एन बराबर या फिर टी एन बराबर, दोनों का मतलब एक ही होता है। ए एन बराबर टी एन बराबर A plus N minus one into D होता है, ये एनवा पद का सूत्र होता है, ठीक है। और एक अंतिम पद होता है, अंतिम पद को हम लोग एल से सूचित करते हैं, और अंतिम पद का भी यही फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D, याद रखिएगा इसका भी यही फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D, ठीक है। तो रखना A plus N minus one into D, answer यहाँ पर आपको सी नंबर में मिल जाएगा, एन प्लस नहीं बल्कि A plus N minus one into D, ठीक है, याद रहेगा ना। चलिए अभी तक जो भी बंदा इस वीडियो को लाइक नहीं किया एक लाइक ज़रूर करिए, क्योंकि मैं इतनी बारीकी से आपको बता रहा हूँ और एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं उम्मीद करूँगा कि सौ परसेंट कमज़ोर छात्र एक एक क्वेश्चन को समझ पाएंगे, ठीक है। जो लोग एक एक क्वेश्चन को अगर अच्छे से समझ रहे हैं वो कमेंट करके हमें बता देना, ठीक है, कि सर मैं समझ पा रहा हूँ, ठीक है। अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा तो वो भी कमेंट करके बताइए, मैं अलग से दूसरे ट्रिक से आपको समझाऊँगा। मैं आपको किसी न किसी ट्रिक से, किसी न किसी ट्रिक का इस्तेमाल करके आपको समझाने का प्रयास करूंगा, क्योंकि आपका मंजिल हमें दिखाना है कि आप किस मंजिल की ओर जाना चाहते हैं, आपका मंजिल क्या है, आप कहाँ जाना चाहते हैं, मेरा वही काम है, ठीक है। तो याद रखना अठारह नंबर जो प्रश्न है एपी का, कह रहा है चार दस सोलह बाईस का अठा सार्वंतर आपको निकालना है। देखिए सार्वंतर का या फिर पदांतर का, ये दोनों का मतलब सेम होता है। तो सार्वंतर को हम लोग डी से सूचित करते हैं, सब लोग जानते होंगे।
ए प्रथम पद, ए डी सार्वंतर, एल अंतिम पद, एन टी एनवा पद, ये सब होता है, सबको पता होगा। तो डी बराबर आपको निकालना है डी का मान, तो डी बराबर दूसरा में से पहला घटा दिए, दूसरा क्या है दस है, पहला क्या है चार है, तो दूसरा दस है, तो दस में से पहला वाला अंक घटा दीजिए, दूसरा अंक दस है, पहला अंक चार है, तो दस में से चार घटाइएगा तो मिलेगा छः, छः माइनस छः नहीं बल्कि छः मिलेगा। कितने लोग दस में से चार घटाएंगे ना तो माइनस छः पर भी टिक लगा देते हैं, ये मतलब कि कमज़ोर छात्रों की निशानी है। तो मैं उन लोगों को बताऊंगा कि जो भी कमज़ोर छात्र हैं वो अपने आप को कभी कमज़ोर मतलब कि कहने का प्रयास भी मत करिएगा, अपने मुंह से भी अपने जुबान से भी एक भी बार बोलने का प्रयास मत करिएगा कि मैं कमज़ोर हूँ। कोई भी बंदा कमज़ोर नहीं होता है और कोई भी बंदा तेज़ नहीं होता है, मैं आपको बता दूं, ठीक है। याद रखना, इसका आंसर होगा आपका छः, ठीक है, याद रखना। क्योंकि दोस्तों जो भी पैदा होता है, जो भी ऊपर वाले से ऊपर वालों की देन से नीचे आता है, सबका दिमाग सेम रहता है। वो कैसे पढ़ेगा कैसे नहीं पढ़ेगा वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। सबका दिमाग सेम रहता है, ऐसा नहीं है कि वो वो ज़्यादा तेज़ है तो मैं कमज़ोर हूँ, ऐसा नहीं है। सबका दिमाग सेम होता है, बस अपने पर विश्वास रखिए कि मेरे पे विश्वास है, मैं पढ़ सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ, ठीक है। हमें ज़िंदगी मिली है तो उसको बर्बाद ना करो, ज़िंदगी मिली है जीने के लिए। अगर आपके सामने मुसीबत आ रही है तो उस मुसीबत का आप लोग सामना करिए। अगर आप उस मुसीबत का सामना करके अपने मंजिल को पा सकते हो तभी आप एक अच्छे इंसान कहलाएंगे। क्योंकि बाज को समझते हो ना, कितना भी बारिश होता है तो होता है, लेकिन वो बादल को फाड़ कर ऊपर चला जाता है और बोलता है कि तू कितना भी बरस ले मुझे कोई परवाह नहीं है। तो आप लोग भी एक बाज की तरह बनने का प्रयास करिए, कितना भी मुसीबतें आपके सामने क्यों ना आए, उस मुसीबत का सामना करते हुए आप लोग जाइए अपने मंजिल पर। क्योंकि ये, ये मतलब कि ये शुरुआत से ही चलता आ रहा है, जो बंदा मेहनत करता है उसी का किस्मत भी साथ दे, देती है, ठीक है। जो बंदा मेहनत करेगा किस्मत उसी का साथ देगी, जो बंदा मेहनत नहीं करेगा उसका किस्मत कभी साथ नहीं देगी। एक बात हमेशा याद रखना, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, ज़्यादा समय हो गया। अगर आप लोग ये वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक करना और अपने दोस्तों के पास शेयर कर देना। WhatsApp group चलाते होंगे तो WhatsApp group ज्वाइन कर लेना। ऑलरेडी मैंने आपको WhatsApp group का लिंक दे दिया है। आप लोग पढ़ाई करते हो तो एक एजुकेशन वाला आपको ग्रुप आपके सामने होना चाहिए, ठीक है। तो एक ग्रुप आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। और सारे ग्रुप में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, सभी लोगों के पास इस आ, मतलब कि यह वीडियो जाना चाहिए ताकि सभी लोग इस वीडियो को देख सके कि मैं भी एक अच्छे टीचर्स के साथ पढ़ता हूँ, ठीक है। चलिए।